तो केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने कहा है कि कोरोना वैक्सीनेशन में खराब प्रदर्शन वाले जिलों में घर घर जाकर कोविड 19 टीकाकरण के लिए अगले महीने के दौरान हर घर दस्तक अभियान शुरू किया जाएगा। उन्होंने कहा है कि इसका उद्देश्य लोगों को घातक वायरस से बचाने के लिए पूर्व टीकाकरण के लिए प्रेरित करना होगा। स्वास्थ्य मंत्रालय के एक बयान के अनुसार विभिन्न राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के स्वास्थ्य मंत्रियों के साथ एक राष्ट्रीय समीक्षा बैठक के दौरान मांडविया ने कहा है कि कोई भी जिला ऐसा नहीं रहना चाहिए जहां पूर्ण टीकाकरण न हो। उन्होंने कहा है कि हर घर दस्तक अभियान जल्द ही खराब प्रदर्शन करने वाले जिलों में लोगों को पूर्ण टीकाकरण के लिए प्रेरित करेगा। और इसके साथ साथ मांडविया ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को धन्वंतरी जयंती के अवसर पर 2 नवंबर को आपको बताते चले अभियान शुरू करने का सुझाव भी दिया है। और इसके साथ साथ 48 जिलों की पहचान की गई है जहां पात्र लाभार्थियों में से 50% से भी कम लोगों में आपको बताते चले पहली खुराक होगी। सरकार का लक्ष्य है कि नवंबर 2021 तक सभी लोगों को कोरोना की खुराक मिल जानी चाहिए। तो पेगासस मामले में सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी के बाद कांग्रेस और बीजेपी में एक घमासान छिड़ चुका है। पहले कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने इसे लेकर सरकार और बीजेपी को घेर लिया था और इसके बाद संबित पात्रा ने इस पूरे मामले पर पलटवार किया। आपको बताते चले, उन्होंने राहुल को निशाने पर लेते हुए कहा है कि वह बार बार झूठ बोलते हैं, भ्रम और राहुल गांधी का गहरा रिश्ता है। संबित पात्रा ने अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहा है कि बीजेपी झूठ बोलती, माफ करिएगा, कांग्रेस झूठ बोलती है और उनकी आदत में कांग्रेस की झूठ बोलना है, उनके पास कुछ नया नहीं है। लोकतंत्र खतरे में आ चुका है, लोकतंत्र को बचाना है। बार बार यही बात करते हैं, हर बार उनके एक तरफ के बयान होते हैं। बीजेपी प्रवक्ता ने आज कहा, सुप्रीम कोर्ट के निर्णय को लेकर राहुल जी ने वही बयान दिए जो बार बार वो कहते आ रहे थे और इसके बाद कोर्ट में चर्चा के बाद कोर्ट ने फैसला दिया था। आपको बताते चलो, उन्होंने कहा है कि जिस तरीके से आ, सरकार ने कहा था कि एक्सपर्ट कमेटी इसकी जांच करे और कोर्ट में आज वही हुआ। संबित पात्रा ने राहुल गांधी के बयान पर पलटवार करते हुए कहा है कि बीजेपी लोकतंत्र का पालन करती है और इसी के साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि कांग्रेस का किस तरह का बर्ताव रहा है ये तो सभी जानते हैं। चलिए इस रिपोर्ट के साथ फिलहाल के लिए इस बुलेटिन में बस इतना ही। बने रहे हमारे साथ, देखते रहिए Aaryaa News.